आरोग्यम कार्यक्रम के सभी श्रोताओं को ध्वनिमित्र पाण्डुरंग पुराणिक का नमस्कार। और श्रोताओं, आज का विषय है कैंसर से बचाव और आयुर्वेद की उपयोगिता। इस विषय पर आज विशेषज्ञ के रूप में हमारे साथ उपस्थित हैं आयुर्वेद के विशेषज्ञ वैद्य Dr. Shyam Sundar Pandey ji. डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
Dr. Shyam Sundar Pandey जी, आरंभ में थोड़ा सा हम आपसे जानना चाहेंगे विषय के बारे में।
जी।
तो कैंसर से बचाव की दृष्टि से किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए? सबसे मूल बात यह है कि कैंसर हो जाता है, लोगों को पता ही नहीं चलता, जागरूकता की बहुत कमी है।
जी। जी जी।
और हम आरोग्यम कार्यक्रम के माध्यम से श्रोताओं को जागरूक करने का प्रयास करते हैं और उसमें आप चिकित्सकों की बहुत बड़ी भूमिका होती है। तो आप किस तरह हमारे श्रोताओं को अपनी बात बताना चाहेंगे?
जी, देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है। मैं अपने सारे श्रोताओं को ये बता दूं कि भारत में जो सबसे ज़्यादा मौतें होती हैं उनमें कैंसर एक प्रमुख कारण है।
जी।
और मृत्यु का जो मूल कारण है कि वो डायग्नोसिस सही समय पे नहीं बन पाती है। देखिए, कैंसर का जो सबसे मेन चीज़ है कि अर्ली डायग्नोसिस अर्ली क्योर। अगर चीज़ें पता चल जाए तो वो आसानी से जो है हम उसको ठीक कर सकते हैं। कुछ चीज़ें हैं जैसे हमारे आयुर्वेद में भी कैंसर को ग्रंथि कहा गया है।
जी।
तो अलग अलग कैंसर के रोगियों में अलग अलग सिम्टम मिलते हैं, मगर ओवरऑल अगर देखा जाए तो ऐसे पेशेंट में आपको जो कुछ सिम्टम मिलते हैं, खास तौर से जैसे हम लोग के पास जो पेशेंट आते हैं, गांव की महिलाएं आती हैं, ओल्ड एज पेशेंट आते हैं, तो उनमें महिलाओं में जो मेन होता है वो ब्रेस्ट कैंसर है।
जी।
तो ऐसे महिलाओं में जो है उनके स्तन में गांठ, स्तन से किसी तरीके का सेक्रेशन, उनको हल्का बुखार, वजन में कमी, भूख का कम लगना, थकावट, ये सब सारी चीजें देखने को मिलती हैं।
जी।
अगर ऐसे ये चार पांच लक्षण अगर महिलाओं में दिखाई देते हैं तो उनको अपने डॉक्टर से तुरंत सलाह करनी चाहिए। और इसी तरीके से अगर बच्चेदानी का कैंसर होता है तो पीरियड में ब्लड का बहुत अधिक आना और पीरियड के दौरान जो है दर्द बहुत ज़्यादा होता है और उनका जो वजन है वो कम होने लगता है, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, थकावट, और सबसे बड़ी बात है कि उनको रात में सोने पे हल्का पसीना भी आता है।
जी।
इसी तरीके से पुरुषों में जो लोग जो है तंबाकू गुटखे का सेवन करते हैं तो पुरुषों में ओरल कैंसर बहुत कॉमन है, तो ऐसे पेशेंट्स में मुंह के अंदर घाव बन जाता है।
हम्म हम्म।
और एक स्टेज आती है जिसमें जो है क्या है कि पूरा उनका टंग में घाव बन जाते हैं, वो वाइट वाइट पैचेज बनने लगते हैं, जिसको हाँ जीभ पर, जिसको ल्यूकोप्लेकिया कहते हैं, और वो घाव भरते नहीं हैं।
जीभ जीभ पर। जी। हम्म हम्म।
उनको मुंह खोलने में दिक्कत होती है, कोई खाना खाते हैं तेल मसाले वाली चीज़ें, जी हल्की नमक वाली चीज़ें, तो उसमें जो है उनको जो है परेशानी होती है।
जी जी।
वजन का कम होना, हल्का बुखार रहना और लिम्फ नोड जिसको ग्रंथि कहते हैं, ग्लैंड्स जो है वो उनके बढ़ जाते हैं।
जी। डॉक्टर साहब, एक फ़ोन आ रहा है, हम लोग अपनी बात को इसके बाद जारी रखेंगे।
जी। जी।
हेलो।
हाँ हेलो।
हाँ नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है। कौन?
जी नमस्ते पांडुरंग जी हम कुसुम सिंह बोल रहे हैं।
कुसुम जी कहाँ से बोल रही हैं?
जी हम मैदागिन से बोल रहे हैं कुसुम सिंह।
अच्छा, हमारे साथ आज आयुर्वेद के विशेषज्ञ हैं Dr. Shyam Sundar Pandey और आज का विषय है कैंसर से बचाव। क्या आप पूछना चाहती हैं, आप पूछिए।
जी। जी मेरे चेस्ट में गांठ हो गया है और चेस्ट में सूजन है गांठ हो गया दवा खा रहे हैं तो इसका कोई कैंसर का खतरा तो नहीं ना है?
जी। देखिए, आप हम इसको बता दें, इसके लिए कुछ पहले जांच होती है। जांच में ज़्यादातर जो है हम लोग एफएनएसी या फिर जो है बायोप्सी करके देखते हैं, साथ में पेट स्कैन होता है।
जी।
तो इस तरीके का नैदानिक परीक्षण किसी चिकित्सक से आप पहले मिल करके देखिए, ब्रेस्ट में अगर गांठ है तो जरूरी नहीं है कि वो कैंसर है।
जी। जी।
उसमें बहुत सारे सिम्टम मिलते हैं, उसमें दर्द होता है और आपके लिम्फ नोड बढ़े हैं कि नहीं, आपको बुखार रहता है, आपको थकावट रहती है, हीमोग्लोबिन आपका देखा जाएगा, आपका वजन गिर रहा है, आपको भूख में कमी है।
जी। जी जी जी। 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 जी जी जी।
तो ये सब सारी चीजें जो है एक बार आप जो है किसी महिला चिकित्सक से आप जो है मिल करके इसका डायग्नोसिस पहले कंफर्म करिए।
जी दवा कर रहे हैं सर उनका हम दवा खाते गांठ की दवा देती है ना उन्हीं की दवा कर रहे हैं और किसी को दिखा नहीं पाते।
जी जी। देखिए, इसमें हमने जो चीजें आपको बताई, इसमें आप उसको ध्यान में रखिए।
जी।
कुछ ऐसी चीजें मैं बता रहा हूँ जिसका सेवन करेंगी तो ये चीज बढ़ेगी नहीं, आप जल्दी रिकवर होंगी। उसमें जैसे गिलोय है, गिलोय का आप जो है चिकित्सक के परामर्श से गिलोय की गोली आती है, एक एक गोली सुबह शाम आप ले सकती हैं। हल्दी घर में सबके होती है उपलब्ध, हल्दी का सेवन करिए आप। साथ में त्रिफला है, मोरिंगा जिसको सैजन कहते हैं, सुपर फूड भी कहते हैं, तो आप मोरिंगा का सेवन कर सकती हैं।
जी। जी।
तुलसी, काली मिर्च, वीट ग्रास, अश्वगंधा, काचनार और इसके साथ जो है जैसे टमाटर में लाइकोपिन होता है तो वो भी कैंसर रोधी होता है। साथ में आंवले का सेवन करिए, उसमें विटामिन सी होता है, वो भी एंटी कैंसरस होता है।
जी जी।
फल में आप सेब पपीता का सेवन करिए, एलोवेरा जूस लीजिए और सब्जी में लौकी की सब्जी, ये सब एल्कलाइन फूड होते हैं जिससे आपके शरीर में जो कैंसर की सेल होती है उसको ये बढ़ने से रोकते हैं।
जी।
साथ ही साथ जो है आपको ये बिल्कुल फ्रेश रखते हैं, आपके एनर्जी लेवल को बूस्ट करते हैं, आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाते हैं। और आप एक उचित जो है स्पेशलिस्ट से सलाह लेकर के इसको पहले डायग्नोसिस बनाइए कि कैंसर है या नहीं।
जी।
आप मैडम को दिखा रही हैं, आप उनके सुपरविजन में रहिए, ठीक है।
जी। जी जी।
ठीक है, बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।
हेलो।
हेलो।
हाँ नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है।
हाँ सुप्रभातम।
आ, सुप्रभातम, आप Dr. Shyam Sundar Pandey जी से बात करना चाहते हैं, आप उन्हें अपना परिचय दीजिए।
डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार, बताएं।
मैं चिठियापुर से श्रीपुर वाराणसी से असगर अली बोल रहा हूँ।
जी जी।
ब्रोंकाइटिस में आयुर्वेद का कौन सी दवा है?
देखिए, ब्रोंकाइटिस के लिए कुछ चीज़ें हैं, आ, मैं आपको बता देता हूँ। एक तो जो है आप तुलसी का सेवन करिए, तुलसी बहुत अच्छा काम करती है, तुलसी को चाय या काढ़े के रूप में ले सकते हैं।
हम्म। तुलसी
दूसरा, हाँ हाँ, दूसरा जो है हल्दी का आप सेवन कर सकते हैं।
तुलसी को पका के?
हल्दी के अंदर भी जो है एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। और, और इसके साथ जो है आप सीतोपलादी चूर्ण है, तालिसादी चूर्ण है, ये चिकित्सक के परामर्श से आप ले सकते हैं।
अच्छा।
साथ ही साथ जो है आप च्यवनप्राश का सेवन जरूर करिए, क्योंकि च्यवनप्राश के अंदर जो है जो विटामिन आंवला होता है, जो कि विटामिन सी का अच्छा स्रोत होता है।
जी।
साथ ही बहुत सारी जड़ी बूटियां होती हैं, उसमें दालचीनी होता है, दसमूल होता है, तो हाँ वो भी फेफड़े के ऊपर जो है बहुत अच्छा काम करता है।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
इसके अलावा जो है आप पुष्कर मूल चूर्ण भी ले सकते हैं, ये आपको जो है आयुर्वेद की दुकान पे मिल जाएगा। एक, एक ग्राम सुबह शाम जो है, ये भी उसमें बहुत अच्छा उसका रोल है।
अच्छा ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत बहुत
खाने पीने में डॉक्टर साहब क्या सावधानी?
खाने पीने में ज़्यादातर जो है ऐसी चीज़ें जो कि ठंडी हैं, ठंडी तासीर की हैं, जैसे दही है, केला है, चावल है, और इनको कुछ एलर्जन जो कि श्वास नली में जाकर के एलर्जी उत्पन्न करते हैं, जैसे धूल है, धुआं है और स्प्रे है, अगरबत्ती है, इस तरीके की चीज़ों से भी बचना चाहिए।
जी जी।
और कुछ ऐसे फूल के जो परागकण होते हैं उनसे भी एलर्जी होती है।
फूल तो डॉक्टर साहब हम बागवानी लगाए हैं, गार्डनिंग।
जी जी, तो आप अगर गार्डन में रहते हैं तो आप जो है मास्क लगा के रहिए, या कोशिश करिए कि जो है इन सब चीज़ों से आप जो है कम से कम उसमें आप उसके एक्सपोजर में रहिए।
अच्छा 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 अच्छा।
ठीक है,
जी जी।
ठीक है, बहुत धन्यवाद।
ओके धन्यवाद धन्यवाद।
तो इस तरीके की चीज़ें हैं। खास तौर से हमने देखा है अपने प्रैक्टिस में जो है कि गांव में महिलाएं, बहुत सारी हमारी माताएं हैं जो कि चीज़ों को छिपाती हैं।
जी।
उनको इस तरीके की सब पीरियड ज़्यादा आ रहा है, उनको ब्रेस्ट में गांठ है, तो लाज के मारे वो नहीं जाती हैं, मगर ऐसा नहीं है, उनको जाके डॉक्टर को जरूर दिखाना चाहिए।
जी। जी, एक फोन है। हेलो।
हेलो, मैं जौनपुर से बोल रहा हूँ।
हाँ नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में आपने फोन मिलाया है, अपना परिचय दीजिए।
आपको भी नमस्कार और डॉक्टर साहब को भी नमस्कार। मैं
नमस्कार नमस्कार।
जी
जी, मैं दिनेश प्रताप सिंह बोल रहा हूँ।
क्या प्रश्न है आपका, पूछिए।
डॉक्टर साहब, जैसे लोग ये बताते हैं जैसे पाइल्स बहुत दिन तक है तो वो बाद में कैंसर में कन्वर्ट हो जाता है, तो उसके लक्षण क्या होते हैं?
जी जी जी। देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। कोई भी घाव है जो लंबे समय तक अगर अगर सूखता नहीं है, भरता नहीं है, तो वो आगे चल के कैंसर में बदल सकता है। तो इसके लिए जो है पहला है कि आपको एनोरेक्टल डिपार्टमेंट है आयुर्वेद में, हमारे गुद रोग विभाग है, उसमें आप एक चिकित्सक से जो है मिल करके उसकी प्रॉपर जो है आप डायग्नोसिस करिए। और ऐसे लक्षण होते हैं, देखिए आपको मल द्वार में दर्द होना, उसमें कोई गांठ हो सकती है, या मल त्याग करते समय रक्त का जो है की प्रवृत्ति हो, उसमें ब्लड आए, आपके मल के साथ ब्लड आए, मल त्याग करते समय उसमें जलन हो, ये सब सारे लक्षण जो है आपको देखने को मिलते हैं। और इसके साथ जो है आपको कहीं आपके शरीर में गांठ हो सकती है, लिम्फ नोड आपके बढ़े हो सकते हैं, आपको बुखार हो सकता है, और आपका हीमोग्लोबिन कम हो सकता है, आपको थकान हो सकती है, आपको भूख में कमी महसूस होगी और साथ ही साथ जब आप रात में सोते हैं तो जो है किसी किसी पेशेंट में पसीना भी देखने को मिलता है, मतलब उनको नाइट स्वेटिंग होती है। तो ये सब कुछ कॉमन लक्षण होते हैं। अगर इस तरीके में जो है चार पांच लक्षण अगर आपको दिखाई दे तो आपको तुरंत अपने चिकित्सक से जो है संपर्क करके एक क्लियर डायग्नोसिस आपको बनाने की आवश्यकता है।
जी जी वैसे हो गया है तो एक बार दिखा लेना चाहिए।
जी जी, निश्चित रूप से जो हमने ये लक्षण बताए, अगर ऐसे लक्षण दिख रहे हों, दवा खाने पर भी जो है वो ब्लड रुकना बंद नहीं हो रहा है, मल त्याग करते समय जलन, दर्द या किसी तरीके का सूजन अगर इस लगातार लंबे समय तक बना है तो इसको आप अपने एक्सपर्ट से, स्पेशलिस्ट से जरूर मिलिए।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर।
ठीक है, धन्यवाद धन्यवाद।
हम हमने ये अपनी प्रैक्टिस में देखा कि गांव की महिलाएं जो है वो अपनी चीजों को दबा के रखती हैं, उनको ऐसा नहीं है। मैं अपने श्रोताओं से ये अपील करता हूं कि अगर ऐसी कोई समस्या है तो वो वो चिकित्सक से मिलें और उसकी सही डायग्नोसिस बनाएं।
जी जी। हेलो, हाँ नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है।
हाँ जी, हेलो,
हमारे साथ Dr. Shyam Sundar Pandey जी हैं, आयुर्वेद के विशेषज्ञ। आपका प्रश्न पूछिए।
जी, प्रणाम प्रणाम।
प्रणाम है। अनिल कुमार गुप्ता गौंड, अशोक विहार कॉलोनी फेज टू, पहाड़िया वाराणसी से आपसे बातचीत कर रहा हूँ सर।
जी।
देखिए, मैं अनिल जी, मैं आपको पहले बता दूं कि कोई भी बीमारी, इवन कैंसर भी, इसमें अगर अर्ली डायग्नोसिस हो जाती है तो अर्ली क्योर है।
जी
कैंसर हमें तब पता चलता है जब वो अपने आखिरी स्टेज में होता है। कैंसर क्या है कि हमारी जो पब्लिक है वो अवेयर नहीं है। कुछ ऐसे बॉडी में सिम्टम आते हैं तो हम उसको इग्नोर करते हैं या चीजें नहीं समझ में आती है, हमें उसके विषय में जागरूकता जानकारी नहीं है, तो ये सब सारी चीजें हम लोगों को इतना लेट पता चलती हैं, तब तक वो पूरे शरीर में फैल चुका होता है। तो इसीलिए इसीलिए कैंसर से सबसे अधिक जान जाती है।
बिल्कुल सही बात
और ऐसा नहीं है, अगर कैंसर अगर सही समय पे डायग्नोज हो जाए तो उसका पूरा ट्रीटमेंट है।
सर। ऐसा है ना कि इसमें आप लोगों की भूमिका ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि पूरे विश्व में जो कैंसर का रेट है वो अपने देश में और और देशों की अपेक्षा कम है।
जी जी।
इसका मेन कारण ये नहीं है कि हमारे यहाँ रोग वाले मरीज कम है, ये है कि अर्ली स्टेज में, पहले और दूसरे सेकंड स्टेज में लोगों का डर व्याप्त है, वो लोग डॉक्टरों के पास जाते नहीं कि डायग्नोसिस हो पाए कि हमको ये कैंसर है।
जी जी। जी जी जी।
पहला कारण तो मेरी मतलब हम ये समझते हैं सर।
जी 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 जी। देखिए, मैं आपको हाँ
तो इसके लिए आप लोगों को जागरूक करना मरीजों को बहुत जरूरी है। और एक इसी समय पूछ लूं।
नहीं नहीं, उसी उसी लिए ये आज का कार्यक्रम उसी लिए रखा गया है और इसमें हम बहुत सारी चीजें बता रहे हैं, बहुत सारे ऐसे सिम्टम, जैसे ये अगर पांच छह सिम्टम दिखे, पहला अगर आपके शरीर में लिम्फ नोड बढ़े हो, ग्रंथि हो, गांठ हो कोई, दूसरा उसमें दर्द हो, स्पेशली जो कैंसर में जो पेन होता है ना, हमने आप देखा है कि वो रात में बढ़ जाता है जब हम लोग रेस्टिंग मोड में आते हैं।
जी जी जी,
माइल्ड ग्रेड फीवर, हल्का बुखार रहेगा आपको, आपका वजन जो है वो कम होने लगेगा, हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, आपको थकावट लगेगी, भूख में कमी हो जाएगी। और कैंसर जिस जगह होता है, जहां पे होता है, वहां जो नॉर्मल ऑर्गन का जो कलर है, जो उसका जो साइज है, स्किन, हाँ, मतलब वो बिल्कुल मतलब चेंज होने लगती है।
स्किन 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 जी।
ठीक है, वो एक प्री सिम्टम देता है, पूर्व रूप देता है। जैसे अगर आपको जीभ में कैंसर हो रहा है तो वहां पे बिल्कुल व्हाइट पैचेज आने लगते हैं, जिसको ल्यूकोप्लेकिया कहते हैं। टंग बिल्कुल कोटेड हो जाती है, घाव नहीं सूखेगा, घाव अगर लग गया है तो वो बिल्कुल हील नहीं होगा किसी भी मेडिसिन से, नॉर्मल मेडिसिन से। इसी तरीके से अगर जो है प्रोस्टेट में अगर ज्यादातर जो पुरुषों में जो ओल्ड एज में देखने को मिलता है वो प्रोस्टेट कैंसर मिलता है, तो उनमें क्या होता है कि लगातार जो है उनमें जो पेशाब करने में दिक्कत होती है, पेशाब में जलन होती है, इसके साथ जो है उनको पेशाब में ब्लड भी आता है।
जी।
तो इस तरीके की चीजें अगर हैं तो उनको छिपाना नहीं है, उनको उनके उनको डॉक्टर के पास जाना है। समय समय पर अल्ट्रासाउंड, पीएसए होता है, प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन टेस्ट होता है, पीएसए, ये एक तरीके का जो है बहुत अच्छा जांच है जिसमें कि हम प्रोस्टेट कैंसर का पता लगा सकते हैं।
जी सर।
तो ये अगर चीजें हैं तो इसको आपको करने की आवश्यकता है।
बिल्कुल। जी जी, बहुत अच्छा आप जागरूक कर रहे हैं। अब मैं कुछ और पूछना चाह रहा था, जैसे कि कब कभी कभार कभी कभार सुनने को मिलता था आज से तीस चालीस पचास साल पहले, लेकिन आजकल की दिनचर्या में जो भी आधुनिक कारण है या तो तनाव है जो भी हो, अब कैंसर के रोग बढ़ रहे हैं।
जी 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 बिल्कुल। देखिए बहुत सारी चीजें हैं, हम हमारा जो आहार है, विहार, ये दोनों बदल गया है। हम ऐसी बहुत सारी चीजें डब्बा बंद फूड, पैक्ड फूड ले रहे हैं जिसमें बहुत सारे प्रिजर्वेटिव हैं, जिसमें कि तमाम तरीके के केमिकल हैं, विरुद्ध आहार का हम सेवन कर रहे हैं।
जी।
हमारी जो दिनचर्या है, हम लेट जो है सो रहे हैं और जो मॉर्निंग में उठने का विधान था वो हम बिल्कुल जो है आठ बजे, सात बजे, कोई दस बजे ऐसे लोग उठ रहे हैं। इसके साथ जो सबसे प्रमुख कारण है वो मैंने देखा है अल्कोहल, टोबैको और तमाम तरीके के जो नशे, जो मादक पदार्थ हैं उसका सेवन हो रहा है।
सिगरेट।
स्ट्रेस, इसमें स्ट्रेस लेवल भी एक बहुत प्रमुख कारण है। और पोल्यूशन, प्लास्टिक है, वो हैवी मेटल पॉइजनिंग हो या फिर जो है बहुत सारे जो है ऐसे वाहन है जो कि खराब कंडीशन में है, उनमें उसके धुएं से भी लंग कैंसर। तो जी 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 और ऐसे बहुत सारी इंडस्ट्री डेवलप हो रही हैं जिनमें जो सीवर जो उनका कचरा निकलता है उसमें हैवी मेटल जैसे आर्सेनिक, आर्सेनिक एक प्रमुख कारण है जो है कैंसर होने का, लेड।
जी सर, हाँ, नाइट्रोजन का वो करते हैं उत्सर्जन।
तो ये सब सारी चीजें जो है कहीं ना कहीं हमारे जो है वो डेली रूटीन में आ रही हैं, तो इसको जो है हम लोगों को ध्यान में रखना है।
और सुविधाएं जो है सर बढ़नी चाहिए। अब दूसरा मेन टॉपिक ये है कि आप जो है कैंसर और आयुर्वेद, मतलब इसमें आयुर्वेद की क्या भूमिका है, मतलब ये
देखिए आयुर्वेद, हमारा जो आयुर्वेद है वो प्रिवेंशन की बात करता है, स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम। हम प्रिवेंशन की बात करते हैं, उसके लिए हमारे यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि हम कैसा आहार लें, किस ऋतु में आहार लें।
जी
दूसरा हमारे यहाँ पंचकर्म थेरेपी है, डिटॉक्सिफिकेशन थेरेपी।
जी
हर व्यक्ति को साल में कम से कम एक बार पंचकर्म कराना चाहिए, ताकि जो हम ये सब टॉक्सिक केमिकल ले रहे हैं, जो हम आम हमारे शरीर में निर्माण हो रहा है, वो वो शरीर से बाहर हो, शरीर की शुद्धि हो। दूसरा हमें कुछ ऐसे आहार लेना है, जैसे हमें गिलोय का सेवन करना है। गिलोय जो है, गिलोय के अंदर एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी होती है, हल्दी के अंदर करकुमिन होता है, उसके अंदर भी एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी होती है।
जी जी जी। बिल्कुल सर, हाँ।
त्रिफला त्रिफला अभी एक रिपोर्ट आई थी एम्स की, त्रिफला के अंदर जो एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी है। इसी तरीके से मोरिंगा जिसको सहीजन कहते हैं, इसको सुपर फ़ूड भी कहते हैं, इसमें बहुत सारे ऐसे विटामिन है और बहुत सारे ऐसे मिनरल हैं जो कि हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक होते हैं।
जी सर।
इनका हम, हमें किसी न किसी रूप में सेवन करना चाहिए। और साथ ही साथ तुलसी, श्यामा तुलसी का सेवन करने से भी कैंसर नहीं होता है। काली मिर्च है, साथ में वीट ग्रास है, इसको गेहूं का ज्वार कहते हैं।
बहुत अच्छा सर। जी जी सर।
इसी तरीके से अश्वगंधा है, काचनार है और कुछ ऐसी चीजें होती है जैसे लाइकोपिन होता है जो टमाटर के अंदर होता है, सेब है, पपीता है, ये सब जो ऐसे फूड हैं, ये सब एल्कलाइन फूड हैं। हमें अगर बॉडी को एल्कलाइन रखते हैं तो हमें कैंसर का जो खतरा है वो लगभग जो है साठ से सत्तर परसेंट कम हो जाता है।
जी एक चीज और सर रोकना चाहूंगा आपको।
जी।
मुझे याद है कि जब हम लोग बचपन में 1970 से पहले की बात, हम लोग चार बजे उठ जाते थे और अखाड़ा हुआ करता था गांव में।
जी। जी जी जी।
तो हम लोग अखाड़े में जाके और अपना दंड बैठक लगाना, चाहे थोड़ा मल्लयुद्ध हो जाए, कुश्ती हो जाती थी।
जी।
तो पहले ये रोग बहुत कम हुआ करता था क्योंकि दिनचर्या बड़ी अच्छी हुआ करती थी, नियमित।
जी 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 जी। निश्चित रूप से, निश्चित रूप से।
और आजकल की जैसे कि आपने बोला कि लड़के जो है दो बजे तक अपना कंप्यूटर चाहे होमवर्क, ऐसा आजकल हो गया है कि वो जनरली साठ परसेंट युवा लोग जो है रात में लेट सोते हैं और उनको उठना भी लेट है, मतलब सब कार्यक्रम जो है बिगड़ गया है।
जी। जी जी जी। जी जी जी। जी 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 जी।
चलिए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद और प्रणाम।
ठीक। जी जी, प्रणाम प्रणाम। Thank
धन्यवाद। हेलो।
हाँ।
हाँ नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है। कौन बोल रहे हैं?
मैं गोपाल नारायण बोल रहा हूँ, नाटी मिल से।
अच्छा गोपाल जी, हमारे साथ Dr. Shyam Sundar Pandey जी हैं।
डॉक्टर साहब, हमारा उम्र पैंसठ साल है, मेरी वाइफ है अट्ठावन सत्तावन साल की।
जी।
उनको तीन साल पहले कैंसर गिल्टी एक तो यहाँ कंधे के पास निकला था, तो वो कैंसर का इलाज विधिवत सब हो गया, ऑपरेशन हो गया, ठीक हो गया।
जी जी। जी। जी जी।
तो फिर उन्होंने डॉक्टर ने, वो डॉक्टर छह महीने की रूटीन बना लिए, यानी रोग निकल गया।
जी जी जी। देखिए, ये ये आपको हम बता दें कि कैंसर एक बार खत्म होने के बाद जो है दोबारा कैंसर होने के चांसेस रहते हैं।
तो
तो आप आपको क्या इसमें सावधानी रखनी है, मैं आपको उसमें एक ब्रीफ बता देता हूं कि आप ये रूटीन अपना चेकअप करते रहिए, साथ ही अपनी दिनचर्या को बिल्कुल सही रखिए।
हाँ,
ऐसे आहार का सेवन नहीं करना है जो विरुद्ध आहार है। जी
आपसे हम ये प्रश्न करना चाह रहे हैं कि उन्होंने जो महामना में भेजा कि आप रूटीन चेक कराते रहिए हर तिमाही छमाही, तो वहां से कैल्शियम की ही टैबलेट यानी दवा देते रहे।
जी।
कैल्शियम की दवा खाते खाते उनको दो ढाई साल हो गए लगातार, और उनको पैर में बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, दर्द। तो हम ये पूछना चाहते हैं क्या कैल्शियम लंबा समय चलता है क्या?
देखिए, अगर केमोथेरेपी अगर हुई होगी तो केमोथेरेपी केमोथेरेपी के बाद जो है केमोथेरेपी के कई सारे जो है
हाँ हुई है।
दुष्प्रभाव।
हाँ दुष्प्रभाव होते हैं। तो उसकी वजह से हमारे बॉडी में कैल्शियम या कभी कभी किसी को हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। तो ये एक फूड सप्लीमेंट के तौर पे जो है मतलब ये मेंटेनेंस के तौर पे दिया जाता है। कुछ विटामिन की गोलियां हैं, लाइकोपीन हो गया और आयरन है, कैल्शियम है।
हाँ तो डॉक्टर साहब ये नहीं जैसे उन्होंने कैल्शियम लगातार ढाई साल हो गया है खिलाते हुए।
इसके लिए इसके लिए देखिए आप जो है अपना सीरम कैल्शियम एक ब्लड की जांच होती है, इसको करा लीजिए। साथ ही जो एक्सपर्ट हैं इसके, उनसे सलाह करके इसको आप बंद करिएगा, ठीक है, अपने मन से नहीं, क्योंकि हमेशा जो भी औषधि शुरू होती है बंद होती है वो एक चिकित्सक के परामर्श से।
हाँ। हाँ।
मैं आपको कुछ घरेलू चीजें भी बता रहा हूँ, उसका आप सेवन करेंगे। जैसे मोरिंगा हो गया जिसको सहीजन कहते हैं, साथ ही हल्दी हो गई, हल्दी का सेवन करिए आप, तुलसी है, गिलोय है, इन सभी का सेवन करते हैं तो आप जो है स्वस्थ रहते हैं, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, जिससे कैंसर फर्दर जो है आपको अपनी चपेट में नहीं लेता।
हाँ। अच्छा ठीक
हाँ ठीक है जी
ठीक है, धन्यवाद।
ठीक धन्यवाद सर।
हेलो।
हेलो सर, मैं आजमगढ़ से ककरही गांव से संतोष कुमार गौड़ बोल रहा हूँ।
हाँ संतोष जी, आरोग्यम में आपने फ़ोन मिलाया है और Dr. Shyam Sundar Pandey जी हमारे साथ हैं।
हमारे पास गिल्टी हुई है, गिल्टी।
जी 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 हाँ।
वो भी सर छः इंच लंबा है और तीन इंच चौड़ा है, डेढ़ इंच गहराई है।
जी जी, किस जगह है, कहाँ पे?
वो भी सर हमारे दाहिने पैर के नीचे पुट्ठा में है, नीचे जंघा के पास।
जी जी जी, देखिए हर गिल्टी कैंसर नहीं होती है, मगर आप इसको जो है आप एक एक्सपर्ट से, एक चिकित्सक से सलाह लेकर के उसमें कुछ जांच होती है, एफएनएसी होता है, ठीक है, उसको करा करके और भी कुछ इन्वेस्टिगेशन होते हैं, ये करा करके हम लोग देखते हैं कि कहीं ये गांठ जो है कैंसरस है या नॉन कैंसरस है, क्योंकि शरीर में ऐसी बहुत सारे गांठ होती हैं जो बनी रहती हैं, एचडी रहती हैं, उनसे किसी चीज का खतरा नहीं रहता है।
हाँ।
मगर कभी कभी जो है हमारा लाइफ स्टाइल या उसमें किसी तरीके का चोट लग जाए, कुछ ऐसे एलर्जन है, केमिकल है, उसकी वजह से उसमें दिक्कत हो सकती है। तो आपको सबसे पहला काम करना है नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पर जाना है, उसका जो है समुचित जो है जांच करा करके ये देख लेना है कि वो गांठ कैंसरस है कि नॉन कैंसरस है, ठीक है।
जी सर।
और साथ में अगर आप आपको कुछ प्रिकॉशन लेने की जरूरत है, आप अपना जो आहार है वो ऐसा आहार रखिए जिसमें कि फास्ट फूड ना हो, तली भुनी चीजें कम से कम हो, अल्कोहल, निकोटीन इस तरीके की चीजों का सेवन नहीं करना है, और आपको जल्दी उठना है और जल्दी सोना है। कुछ चीजें जैसे हल्दी है, तुलसी है, गिलोय है, काचनार है, ये कुछ ऐसी औषधियां आयुर्वेद की हैं, वीट ग्रास हो गया, एलोवेरा जूस है, जो एल्केलाइन फूड होते हैं उसका सेवन करना है आपको, ठीक है जी
जी जी जी।
ठीक है, बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद सर।
जी डॉक्टर साहब, और भी कुछ बातें आप हमारे श्रोताओं को?
जी जी मैं हाँ जी जी देखिए, मैं ये जो भारत है वो युवाओं का देश है, मैं अपने जो युवा हैं उनसे अपील करना चाहूँगा कि आप बिल्कुल गुटखे की कोई लत न लगाएं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कॉलेज गोइंग हैं, वो गुटखा खाने की आदत है उनकी। अल्कोहल अगर आप लेते हैं तो इससे देखिए आपका आर्थिक, शारीरिक, सामाजिक ये तीनों जो है आपका जो है वो नुकसान होता है।
आजकल डॉक्टर साहब ये सब चीज़ें फैशन में आ गई हैं, जैसे लोग इससे अपना स्टैंडर्ड जोड़ने लगे हैं।
जी जी। नहीं, ये गलत है। देखिए ये गलत है बिल्कुल। और गुटखा खाने से, पान मसाला खाने से, सिगरेट पीने से किसी का स्टैंडर्ड नहीं बढ़ता है। और अगर ऐसी मानसिकता है तो इसको आप बदलिए। और देखिए मैं बता दूं कि सबसे ज़्यादा जो जो कैंसर देखने को मिलता है युवाओं में वो लंग कैंसर है।
जी।
और वो ज़्यादातर सिगरेट जो पीने वाले बच्चे हैं वो दसवीं, बारहवीं, ग्यारहवीं में जो स्कूल गोइंग बच्चे उनको पता नहीं है, वो सिगरेट की लत लग जाती है। दूसरा जो है वो है गुटखे की वजह से लगभग पचहत्तर हजार मौतें जो है हर साल भारत में होती हैं, वो कैंसर की वजह से होती हैं। तो हमें इस तरीके की हैबिट को अपने अंदर नहीं ले आना है। स...
Dr. Shyam Sundar Pandey जी, एक चीज़ आजकल ये भी देखने में आ रही है कि लड़के तो लड़के, लड़कियां भी धूम्रपान की और मद्यपान की शिकार हो रही हैं।
जी। जी जी। जी जी।
जहां भी आजकल कोई पार्टी हो रही है, कुछ हो रही है, तो इसमें इन चीज़ों का समावेश ज़्यादा देखने में आ रहा है।
जी जी देखिए कहीं ना कहीं देखिए ये सारी जो पाश्चात्य संस्कृति है हमारे ऊपर हावी हो रही है। इसमें बहुत सारा जो रोल है वो ऐसी फिल्मों का है जो गलत तरीके से हमारे समाज में जो है प्रचारित प्रसारित की जा रही हैं। मैं सभी से अपील करता हूं कि हमारी जो भारतीय संस्कृति है बहुत समृद्ध है, हम भारतीय हैं और अपने परंपरा को, अपनी चीजों को हम अमल करें। मैं तीन चीजें कहूंगा, स्पेशली अगर किसी तरीके का आपके शरीर में गांठ है, आपको जो है किसी जैसे माताओं बहनों में अगर पीरियड वगैरह की समस्या रहती है, पीरियड में दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा, किसी को अगर मुंह के अंदर कोई घाव हो, छाले हैं, कोई अगर वृद्धजन हो उनको पेशाब में तकलीफ हो, या इस तरीके की चीजें जो अभी हमने बताई कार्यक्रम में, तो वो अपने डॉक्टर से जरूर मिलें, क्योंकि कैंसर में अर्ली डायग्नोसिस, अर्ली क्योर, ये सबसे महत्वपूर्ण चीज है।
तो डॉक्टर साहब बहुत अच्छी और बड़ी उपयोगी बातें हुई हैं जागरूकता की दृष्टि से, निश्चित रूप से श्रोताओं के लिए ये बहुत उपयोगी साबित होंगी।
जी, मैं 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 एक और बता दूं कि भारत सरकार का जो आयुष मंत्रालय है उसने वहां से हमारे आयुष मंत्रालय से जो है बहुत एक अच्छी मुहिम चली, हर घर हर दिन आयुर्वेद जो है ये एक कार्यक्रम है जिसमें बता दूं कि गवर्नमेंट भी अब चाह रही है कि वो प्रिवेंटिव एस्पेक्ट, हमारा लाइफ स्टाइल ऐसे बदले, हमारा आहार विहार ऐसे हो, और उसमें मिलेट्स की बात हो रही है, मोटे अनाज की बात हो रही है, साथ ही जो है पंचकर्म को, योग को, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन को जो है वो बढ़ावा दे रही है।
जी।
तो मैं अपने श्रोताओं से ये गुजारिश करूंगा कि आप लोग जो है किसी न किसी रूप में आयुर्वेद से जुड़िए, चाहे वो भारतीय रसोई हो या योग हो, पंचकर्म हो, इसका निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। और भारत सरकार का जो ये मुहिम है हर दिन हर घर आयुर्वेद, इसको आप लोग सफल बनाइए।
जी।
और ये हमारा जो आयुर्वेद है वो प्रिवेंशन की बात करता है, स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम। तो हम जो है इस तरीके की चीजें अपना करके, पंचकर्म अपना के, योग प्राणायाम अपना करके अपने दिनचर्या और ऋतुचर्या, रात्रिचर्या को जो है सही करके कैंसर से बच सकते हैं।
जी, बहुत लाभदायक बात श्रोताओं तक पहुंची है और आपका संदेश पहुंचा है। हमें लगता है कि श्रोता अपनी दिनचर्या को सुव्यवस्थित करेंगे, अपने आहार विहार को नियमानुसार जो हमारी भारतीय पद्धति है, भारतीय संस्कृति और जो हमारी परंपराएं हमको बताती हैं, हमारे संस्कार हमको बताते हैं, उसके अनुसार रखने की कोशिश करेंगे और जीवन का पूरा आनंद लेंगे। हम आपकी पसंद का एक गीत अपने श्रोताओं तक जरूर पहुंचाना चाहेंगे।
जी जी जी, निश्चित रूप से हमारे सहकर्मी हैं योगेश कुमार सिंह, शंभूनाथ, सुनील कुमार यादव, रागिनी पांडे, इन सभी ने हमसे गुजारिश की थी यहाँ आने से पहले कि सर हमारी पसंद का गाना जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए।
क्या बात है। तो जुर्म फिल्म का ये गीत है, हम अपने श्रोताओं तक पहुंचाते हैं। और अपने श्रोताओं को बता दें कि आज हमारे साथ थे आयुर्वेद के विशेषज्ञ चिकित्साधिकारी Dr. Shyam Sundar Pandey. तो वैद्य जी को हम धन्यवाद दे देते हैं। अगले सप्ताह एक नए विषय के साथ, एक नए विशेषज्ञ के साथ आरोग्यम कार्यक्रम लेकर हम फिर आएंगे। तब तक के लिए ध्वनिमित्र पाण्डुरंग पुराणिक को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
नमस्ते।
जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हमनवा। न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा, ओ हमनवा।